हाय फ्रेंड्स, और आज हम लोग अपने Solution चैप्टर के 9th lecture में हैं। Solution chapter almost towards the end. Colligative property का एक लेक्चर मैंने ऑलरेडी बना दिया है। colligative properties के अंदर हमें कुल 4 प्रॉपर्टीज पढ़नी थी। आपको अगर थोड़ा बहुत ध्यान आ रहा हो, जो कि मैंने लास्ट लेक्चर में आपको पढ़ाया हुआ है, तो पहली प्रॉपर्टी जो हम लोगों ने पढ़ी है वो है लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर, या मैं बोलूं relative lowering of vapour pressure, पहली प्रॉपर्टी थी। दूसरी प्रॉपर्टी थी Elevation in boiling point. हमने बाकायदा पूरे डिटेल में उन सारी चीजों को पढ़ रखा है, इवन हमने ग्राफ भी देखा है और सारा कुछ मॉलिक्यूलर मास निकालना, वो सब कुछ हम लोग इन दो प्रॉपर्टीज के लिए कर चुके हैं। टोटल 4 प्रॉपर्टीज पढ़नी है, उसमें से 2 हम पढ़ चुके हैं, 2 आज की क्लास में हम पढ़ेंगे। जिसमें से पहली प्रॉपर्टी है depression in freezing point. तो पहली प्रॉपर्टी जो कि depression in freezing point है उसको भी पढ़ना है। सेकंड जो प्रॉपर्टी है that is osmosis and osmotic pressure. ये काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हमारे डे टू डे लाइफ से जुड़ा हुआ है। एक्चुअली देखा जाए तो ये पूरा जो चैप्टर अभी जो colligative properties हम पढ़ रहे हैं ये सारा का सारा हमारे डे टू डे लाइफ से ही जुड़ा हुआ है। चाहे आप depression in freezing point की बात करें या osmosis या Osmotic pressure की बात करें, क्योंकि उसके अंदर हम reverse Osmosis पढ़ेंगे और इसी reverse Osmosis को ही हम आरओ बोलते हैं। और आजकल लगभग हर घर में एक्वागार्ड या वो लगा हुआ है वाटर प्यूरिफायर, जिसको हम लोग reverse Osmosis वाला पानी कहते हैं या आरओ वाटर कहते हैं। तो ये आरओ वाटर जो है वो reverse Osmosis वाले कॉन्सेप्ट से ही आता है। इसलिए एक टॉपिक जो है इसके अंदर हमें पढ़ना है that is reverse osmosis and water purification. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और चूंकि हमारे प्रयोग में आ रहा है, डे टू डे लाइफ में हम इसे यूज कर रहे हैं, इसलिए भी हमें इसके बारे में बहुत डिटेल में जानना जरूरी है। और उसके बाद जब Osmotic pressure पढ़ लेंगे तो कितने टाइप ऑफ Solution होते हैं on the basis of osmotic pressure. Basically तीन ही प्रकार के होते हैं। एक को बोलते हैं isotonic solution, दूसरे को बोलते हैं Hypertonic solution और तीसरे को बोलते हैं Hypotonic solution. और इससे भी रिलेटेड कुछ डे टू डे लाइफ के एग्जांपल, जैसे कि कई बार आपने देखा होगा कि अगर खुद से कपड़ा हाथ से धोते हो, क्योंकि जनरली आजकल तो कपड़ा धोने के लिए हम लोग के घर में वॉशिंग मशीन होता है, पर अगर कभी आपने ऐसे हाथ से धोया हो, जैसे हम लोग हॉस्टल लाइफ में थे तो खुद से बाल्टी में सरफ वगैरह डाल के and then we use to wash our clothes, तो जब आप बहुत देर तक अपने हाथों को उस सरफ वाले पानी के साथ कांटेक्ट में रखेंगे तो आप देखते होंगे कि उसके अंदर ना कुछ श्रिंक कर जाता है। हमारा जो ये चमड़ा है वो थोड़ा सा श्रिंक कर जाता है, स्किन जो है वो थोड़ा सा श्रिंक कर जाता है। वो श्रिंकिंग फेनोमेना जो है वो हमें ये वाला कॉन्सेप्ट बताएगा कि कब हम थोड़े स्वेल कर जाते हैं या कब हम थोड़े मोटे टाइप दिखते हैं, या हमारे जो फिंगर्स हैं वो कई बार बहुत थोड़ा मोटा हो जाता है, कई बार श्रिंक कर जाता है, और कई बार पानी के साथ आप बहुत देर भी खेलें तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता है। वो सारी चीजें हम लोग इसके अंदर पढ़ेंगे। तो आज की क्लास बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो अगर आपने मेरे इसके पहले के लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो प्लीज जाइए पहले उन सारे लेक्चर्स को देख लीजिए, और अगर मेरे वीडियोस आपको अच्छे लग रहे हैं वहां पर देखने के बाद तो प्लीज इसे लाइक करिए, सेशन को शेयर करिए और अगर मेरे चैनल को नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करिए सो that कि कोई भी नई वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक जरूर आए। और हाँ, बेल आइकन को जरूर दबाइए सो that कि कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक बिल्कुल ही पहुंच जाए। ठीक है, चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं, जिसके अंदर जो हमारा पहला टॉपिक है that is colligative properties के अंदर depression in freezing point. इसको हम लोग, तो जो हमारा पहला टॉपिक है that is depression in freezing point. Depression in freezing point को समझने के लिए एक वर्ड मैंने यहां लिखा हुआ है फ्रीजिंग पॉइंट, इसका समझना बहुत जरूरी है। ये वर्ड जब तक मुझे नहीं समझ में आएगा कि फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है या फ्रीजिंग पॉइंट किसे कहते हैं, तब तक ये पूरा depression in freezing point आप कैसे समझेंगे। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं what is freezing point. Freezing point का डेफिनेशन लिखिए। The freezing point is that temperature at which the solid and the liquid state of substance have same vapour pressure. समझिए, बहुत सरल है। अब देखिए, फ्रीज कब कोई चीज करती है, फ्रीजिंग के लिए पहला तो ये जरूरी है कि आप किसको किस में कन्वर्ट कर रहे हैं, लिक्विड को सॉलिड में कन्वर्ट कर रहे हैं। लिक्विड का vapour pressure, the vapor pressure of liquid when becomes equal to the vapor pressure of solid, उस टाइम पर ये पर्टिकुलर सब्सटेंस क्या कर जाएगा, this particular substance will freeze. इसको हम ही फ्रीजिंग पॉइंट बोलेंगे, या इसी टेम्परेचर पर ये क्या कर जाएगा, फ्रीज कर जाएगा। ये फ्रीजिंग जो हो रहा है वो liquid is converting into solid. अब depression in freezing point को समझने के लिए हमें ये समझना बहुत जरूरी है कि इसके पीछे कॉन्सेप्ट क्या छुपा हुआ है, and then we'll try to understand with the help of day to day example. अभी देखिए, depression in freezing point क्या होता है, जब किसी भी सॉल्यूट में, सॉरी, जब किसी भी सॉल्वेंट में, ध्यान से समझिएगा, ये हमारा सॉल्वेंट है और इस सॉल्वेंट में आपने क्या ऐड किया, सॉल्यूट ऐड किया। जब इस सॉल्वेंट में आपने सॉल्यूट ऐड किया और सॉल्यूट का नेचर कैसा है, नॉन वोलेटाइल नेचर का है, तो आप जानते हैं कि ये जो सॉल्यूशन, इन दोनों के मिलने से जो सॉल्यूशन फॉर्म होगा, उस सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर कम होगा। किससे कम होगा, इसके प्योर स्टेट से, प्योर सॉल्वेंट से। प्योर सॉल्वेंट से जो नया प्रेशर है वो हमेशा क्या होगा, कम होगा। ऑलरेडी कई बार ये बातें हम लोग कर चुके हैं, पहले कॉन्सेप्ट में भी मैंने आपको ये समझाया था, जो हमारा पहला था relative lowering of vapour pressure वाला कॉन्सेप्ट, वहां पे भी आपको ये वाला कॉन्सेप्ट समझाया गया था। इवन जो सेकंड एग्जांपल था वहां पे भी समझाया था कि जब कभी भी आप किसी नॉन वोलेटाइल सॉल्वेंट को, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को सॉल्वेंट में डालते हैं तो सॉल्यूशन की वेपर प्रेशर कम होती है। किससे, प्योर सॉल्वेंट से। यानी जो P है, P total जो है वो हमेशा लेस हो जाता है P solute solvent not से। ये कंडीशन आपको ध्यान रखना है। अब वेपर प्रेशर अगर मेरा कम हो गया तो पहले जितना ज्यादा वेपर प्रेशर मेरे को लग रहा था अब उससे कम वेपर प्रेशर लगेगा। कम वेपर प्रेशर लगेगा तो वेपर प्रेशर ऑफ सॉलिड, एक तो सॉलिड की बात कर रहे हैं तो सॉलिड में वेपर प्रेशर ऑलवेज क्या होता है, कम होता है। फिर भी अगर सॉलिड और लिक्विड की वेपर प्रेशर हमें बराबर करनी है तो मेरे को ज्यादा टेम्परेचर डिफरेंस मेंटेन करना पड़ेगा। लेकिन जब हम कह रहे हैं कि लिक्विड का वेपर प्रेशर हम क्या कर देंगे, कम कर देंगे। कितना कम कर देंगे, इतना कम कर देंगे कि वो सॉलिड के वेपर प्रेशर के बराबर आ जाए तो हमारा काम बन जाएगा। अब मैं कह रहा हूं कि जब हमने इसमें नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाला तो मेरा वेपर प्रेशर जो है वो क्या हो गया, कम हो गया। अब मेरा वेपर प्रेशर ऐसे समझिए कि 0 डिग्री सेल्सियस पे फ्रीज होना है, अभी मैं 40 से 0 आ रहा हूं तो मेरे को 40 डिग्री सेल्सियस से 0 डिग्री सेल्सियस आने में ज्यादा एनर्जी लगेगा या ज्यादा टेम्परेचर लगेगा, मैं बोलूं या ज्यादा वेपर प्रेशर लगेगा। लेकिन अगर जब हमने वो नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट उसमें ऐड कर दिया तो अभी 40 डिग्री सेल्सियस से मेरा जो टेम्परेचर है वो घट के क्या आ गया, 20 डिग्री सेल्सियस पे। तो अब 20 और 0 के बीच में जो डिफरेंस है वो क्या है, कम है। कम होने की वजह से हमें कम एनर्जी खपत करना पड़ेगा या फिर कम टेम्परेचर या कम हीट देना पड़ेगा in order to freeze it. समझ रहे हैं, हीट देना नहीं पड़ेगा, एक्चुअली हीट निकालना पड़ेगा, क्योंकि लिक्विड को जब आप सॉलिड बनाते हैं तो वहां से हीट को एक्सट्रैक्ट करते हैं, एक्सट्रैक्शन ऑफ हीट से ही कोई चीज फ्रीज करती है। डन। तो जब हमने उसका वेपर प्रेशर कम कर दिया तो ऑब्वियसली उसका जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो भी क्या हो जाएगा, रिड्यूस कर जाएगा, because vapour pressure is directly proportional to temperature. जिसका वेपर प्रेशर कम उसका टेम्परेचर भी क्या हो जाता है, कम हो जाता है। और यही लॉजिक से हम बात करते हैं कि ये जो फ्रीजिंग पॉइंट है उसको आप डिप्रेशन, उसमें यानी कमी आ जाती है कब, जब आप उसके अंदर नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड करते हैं। ये तो वो बात हो गई जो बात आपको कॉन्सेप्चुअली समझ में आनी चाहिए। कॉन्सेप्चुअली ये समझ में आनी चाहिए कि जब कभी भी किसी सिस्टम का हम वेपर प्रेशर कम करते हैं तो उसका मेल्टिंग पॉइंट भी क्या हो जाता है, डिक्रीज कर जाता है। और ये जो हो रहा है वो किसकी मदद से हो रहा है, जब हम नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को किसी भी सॉल्वेंट में मिला रहे हैं। अब मैं चाहता हूं कि आप इस कॉन्सेप्ट को डे टू डे लाइफ में यूज करें। खास करके मैं दो जगह आपको एग्जांपल दूंगा, एक एक करके दोनों एग्जांपल बताऊंगा, एक ही बार दोनों बता दूंगा तो शायद थोड़ा कंफ्यूजन होगा आपको। मैं पहले पहला एग्जांपल बोलता हूं, उसके कॉन्सेप्ट को सिखाता हूं, फिर दूसरा एग्जांपल बोलता हूं। पहला एग्जांपल ये है, आप लोग बहुत सारे हिल स्टेशन गए होंगे, जैसे हो सकता है आपने ऊटी देखा हो, मसूरी देखा हो, या फिर आप कभी जम्मू कश्मीर गए हो या उत्तराखंड गए हो। ये सारे जगहों पर जो क्या बोलते हैं स्नोफॉल है उसकी मात्रा ज्यादा होती है। अब स्नोफॉल के टाइम में सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है कि पूरा का पूरा जो हमारा रास्ता है वो बर्फ से ढक जाता है। आपने कई बार न्यूज में भी पढ़ा होगा कि स्नोफॉल की वजह से पूरा रास्ता ब्लॉक हो गया और जो सैलानी यानी जो टूरिस्ट थे वो कहीं फंस गए। कश्मीर वगैरह में भी सुनने को मिलता है, या बाहर के प्रदेशों में जैसे नॉर्वे हो गया, कनाडा का नॉर्दर्न पार्ट हो गया, या आर्टिक रीजन, अंटार्कटिक रीजन, इन सारे में तो बड़ा कॉमन सा है ये कि पूरा का पूरा रास्ता बर्फ से ढक गया, जिसकी वजह से यातायात ठप है। यातायात ठप मतलब ट्रांसपोर्टेशन ठप है। अब मुझे ये समझना है कि जब वो रास्ते के ऊपर बर्फ गिरता है तो उस बर्फ को हटा के यातायात को फिर से वापस से जैसे पहले से चल रहा था उसके कंडीशन में ले जाने के लिए दो ही मेथड है। एक तो आप भाई मशीन लेके आए और उस पूरे बर्फ को आप वहां से ऐसे मशीन की मदद से, जो क्रेन वगैरह यूज करके आप उसको जेसीबी यूज करके आप बर्फ को हटा दें। आइस रिमूवर एक होता है, जैसे हमारे यहाँ जेसीबी या इस तरह के मशीन्स होते हैं, ऐसे आइस रिमूवर मशीन होता है, वो मशीनें भी उसको उठाकर हटा सकती हैं। लेकिन ये कारण टीडीएस काम है कि एक मशीन बुलाइए और उसके बाद उसको अलग कीजिए। और हमारी जैसी यहाँ पर जितनी आबादी है, विदेशों में तो इतनी आबादी भी नहीं है, एक दो घर के लिए पूरा का पूरा मशीन बुलाना थोड़ा सा डिफिकल्ट भी है। तो क्या करते हैं वहां के लोग, वहां के लोग नमक का छिड़काव करते हैं और नमक के छिड़काव करते ही वो जो बर्फ का लेयर उस रोड के ऊपर बना हुआ था वो पिघल जाता है। कैसे नमक के छिड़काव से वो बर्फ पिघल गया, ये अगर आप समझ गए तो ये depression in freezing point का कॉन्सेप्ट भी आपको समझ में आ जाएगा। तो कोशिश करते हैं हम लोग इसको समझने का। होप कि ये जो आपने मैंने अभी लिखा है ये आपको समझ में आ गया कि पहले फ्रीजिंग पॉइंट का डेफिनेशन क्या होता है। फ्रीजिंग पॉइंट का डेफिनेशन ऑलरेडी आपको पता है, जब vapour pressure of solid becomes equal to the vapour pressure of liquid, उस पॉइंट को ही, उस सिचुएशन पे ही जो आपका सब्सटेंस है वो क्या कर जाता है, फ्रीज कर जाता है। और जब कभी भी आप कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट उसमें ऐड करते हैं तो आप उसके वेपर प्रेशर को कम करते हैं, वेपर प्रेशर कम होगा तो टेम्परेचर कम होगा, टेम्परेचर कम होगा तो जो उसका फ्रीजिंग पॉइंट है वो क्या कर जाएगा, रिड्यूस कर जाएगा। बहुत अच्छे से समझिएगा, मैंने आपसे एग्जांपल दिया था कि उस रोड पर नमक को डालने से वो रोड के ऊपर का जो बर्फ है वो पिघल जाता है। अभी हम समझेंगे कि वो पिघलता कैसे है। देखिए ये वो सड़क है जिस सड़क पर चारों साइड से क्या गिरा हुआ है, ये सारा बर्फ गिर गया है और कार लेकर आप वहां पर खड़े हैं इस इंतजार में कि कब ये बर्फ हटेगा और मैं यहां से जा पाऊं इस तरफ, उसे इस तरफ जाना है। ये भाई साहब कार में ऐसे बैठे हुए हैं और इंतजार कर रहे हैं कि कब ये बर्फ हटेगा और मैं यहां से जाऊं। अब यहां से जाने के लिए भाई साहब को ये बर्फ यहां से रिमूव कराना है। अब देखिए, सपोज मैं एक ऐसा प्रदेश ले रहा हूं जहां का जो एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर है वो -30 डिग्री सेल्सियस है। ये क्या है? उस पर्टिकुलर प्रदेश का एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर है, यानी उस टाइम पे उस पर्टिकुलर शहर का टेम्परेचर -30 डिग्री सेल्सियस है। बर्फ बना है किस चीज का? पानी से, मतलब वाटर से। वाटर से माने आइस फॉर्मेशन हो गया। अब -30 डिग्री सेल्सियस पे अगर वहां पे टेम्परेचर है तो इस गाड़ी वाले को कब तक इंतजार करना पड़ेगा? तब तक इंतजार करना पड़ेगा जब तक ये टेम्परेचर बढ़ के 0 डिग्री सेल्सियस ना हो जाए, क्योंकि मेल्ट तो तभी होगा ना जब 0 डिग्री सेल्सियस होगा। आप अभी जो समझ रहे हैं वो समझ रहे हैं कि वो जो प्रॉब्लम मैंने डिस्कस किया था कि कैसे इस बर्फ को हटाया जाए, वो बर्फ को हटाने के लिए जो कॉन्सेप्ट यूज हुआ है वो है depression in freezing point. उसी को हम लोग अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे हैं। अब एक तो तरीका है कि भाई एक मशीन आए, इस बर्फ को यहां से हटाए, फिर ये गाड़ी सड़क के ऊपर चल के चली जाए। दूसरा एक तरीका है कि कुछ ऐसा हम कर दें कि ये जो बर्फ यहां पर रखा हुआ है, इस बर्फ का मेल्टिंग पॉइंट 0 से घटा के -30 से छोटा कर दिया जाए। यानी एक्चुअली में इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो कितना है? 0 डिग्री सेल्सियस है। कुछ ऐसा हो जाए कि ये जो मेल्टिंग पॉइंट है इसका वो रिड्यूस होके लेस देन कितना हो जाए, 30 डिग्री सेल्सियस से छोटा हो जाए, -30 डिग्री सेल्सियस से छोटा हो जाए। सॉरी, मैंने बड़ा का सिंबल बना दिया, छोटा हो जाए, यानी ये टेम्परेचर कितना हो जाए, -30 डिग्री सेल्सियस से छोटा हो जाए। -30 डिग्री सेल्सियस से छोटा अगर हो गया तो आप सोचिए क्या होगा। अगर ये मेल्ट कर रहा है 0 पर और आप 2 डिग्री सेल्सियस पर हैं तो ऑब्वियसली वो सामान क्या कर जाएगा, मेल्ट कर जाएगा। 0 डिग्री पर कोई चीज मेल्ट कर रही है और आप -2 पर हैं, नहीं मेल्ट कर, ऑलरेडी वो मेल्ट माने मेल्ट नहीं करेगा, मतलब वो बर्फ का बर्फ ही रह जाएगा, क्योंकि 0 डिग्री पे मेल्ट करना और आप कितने पर है, -2 पे। 0 डिग्री पर मेल्टिंग होगी, आप -2 पर है, मेल्ट नहीं करेगा। लेकिन आप 0 डिग्री सेल्सियस पर हैं और टेम्परेचर 5 डिग्री सेल्सियस हो गया, ये बर्फ मेल्ट कर जाएगा। हमें यही लॉजिक यूज करना है, पर यूज कहां करना है, -30 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है, temperature is -30 degree Celsius, 0 degree Celsius पे हमारा आइस है। किसी तरह ऐसा हो जाए कि ये 0 डिग्री सेल्सियस घट के -30 से छोटा हो जाए तो फिर क्या होगा, आसानी से मेल्ट कर जाएगा। समझ में आ रहा है? मैं वापस से पहला वाला एग्जांपल बोल रहा हूं। ये 0 डिग्री सेल्सियस पे आपका आइस रखा हुआ है, इस आइस को मेल्ट करने के लिए आपको जो बाहर से टेम्परेचर यानी एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर है वो कितना होना चाहिए, 0 से बड़ा होना चाहिए। ऑब्वियस है, आप बर्फ को फ्रीज से बाहर निकालते हैं, बाहर जो हमारा टेम्परेचर होता है वो कितना होता है, 25 degree Celsius, 30 degree Celsius, 35 degree Celsius.
आसानी से बर्फ मेल्ट कर जाएगा। यानी 0 डिग्री सेल्सियस से जब बड़ा टेम्परेचर एटमॉस्फेयर का हो जाए तो ये सामान आसानी से क्या कर जाएगा, मेल्ट कर जाएगा। हमारे पास जो सिचुएशन अभी यहां पर प्रिवेल कर रहा है वो क्या है, atmospheric temperature is at -30 degree Celsius, और ये सामान कहां पर है, बर्फ हमारा 0 पर है। कभी मेल्ट करेगा नहीं। मेल्ट करने के लिए तो एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर क्या होना चाहिए, 0 से बड़ा। अगर छोटा होगा तो नहीं होगा। लेकिन कुछ ऐसा हो जाए कि ये जो बर्फ है इसका टेम्परेचर घटते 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 -30 से नीचे आ जाए। अगर ये -30 से नीचे आ गया तो मेल्ट आसानी से कराया जा सकता है ना, क्योंकि 0 और 5 वाला या 0 और 25 वाले में तो ऐसे कंडीशन था कि 0 था ये 25 था तो मेल्ट कर रहा था। अगर यही चीज -30 से ये जो बर्फ है उसका टेम्परेचर अगर नीचे चला गया तो आसानी से मेल्ट कर जाएगा। हमने क्या किया, इस पर्टिकुलर आइस के ऊपर हम लोगों ने सॉल्ट डाला। सॉल्ट माने नमक, वो क्या था, सॉल्यूट था। सॉल्यूट भी कैसा, नॉन वोलाटाइल नेचर का सॉल्यूट था। इसके डालने से उस पर्टिकुलर जगह पर जहां पर मैंने डाला है, उस पर्टिकुलर जगह पे जब मैंने नमक का छिड़काव किया तो उस पर्टिकुलर जगह पर जो नमक, जो उस पर्टिकुलर जगह पर जहां पे हमने नमक छिड़का है, उस पर्टिकुलर जगह पे जो आइस है उसका मेल्टिंग पॉइंट घट के क्या हो गया, अब new melting point, actual melting point वो 0 डिग्री सेल्सियस, हमने न्यू मेल्टिंग पॉइंट क्या कर दिया, -40 डिग्री सेल्सियस कर दिया। The moment वो -40 डिग्री सेल्सियस हुआ तो अब ये -30 से छोटा है या बड़ा है, छोटा है। मैंने बताया था कि जब 0 डिग्री सेल्सियस और उससे ऊपर का कोई भी एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर होगा तो ये आसानी से मेल्ट कर जाएगा। अब -30 और -40 में बड़ा कौन है, एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर, छोटा कौन है, आइस का टेम्परेचर। ये आसानी से क्या कर गया, फ्री मेल्ट कर गया, रास्ता खाली हो गया और गाड़ी वाले भाई साहब निकल गए। कैसे हुआ ये फेनोमेना, हुआ कैसे? आपने इस पर्टिकुलर आइस के ऊपर क्या डाला, सॉल्ट, जो कि सॉल्यूट की तरह बिहेव किया। सॉल्यूट क्या था, non volatile. Non volatile solute ने यहां का वेपर प्रेशर को क्या कर दिया, कम कर दिया, जिससे उसका मेल्टिंग पॉइंट भी क्या कर गया, रिड्यूस कर गया। टेम्परेचर कम हुआ यानी मेल्टिंग पॉइंट भी क्या कर गया, रिड्यूस कर गया। डन, समझ में आया? तो ये अल्टीमेटली फ्रीजिंग पॉइंट इस सिचुएशन को समझने के बाद आप कह सकते हैं कि जब कभी भी एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को किसी भी सॉल्वेंट में हम डालते हैं तो वो उसके फ्रीजिंग पॉइंट को क्या कर देता है, रिड्यूस कर देता है। ये तो था पहला एग्जाम्पल। अब मैं आपको दूसरा वाला एग्जाम्पल बताता हूं। उस दूसरे वाले एग्जाम्पल में क्या होगा, सपोज करिए मैं थोड़ी देर के लिए यहाँ पे आइस का क्यूब बनाता हूं। ये वो आइस का क्यूब है जो इस गर्मी में हम लोग सब लोग खाना चाहते हैं। ये वही आइसक्रीम है और ये आइसक्रीम ज्यादा देर तक ठंडा रहे इसके लिए ये वाला कॉन्सेप्ट जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है। अगर आप भी ऐसा करना चाहते हो या जो लोग आइसक्रीम बना रहे हैं वो ये कॉन्सेप्ट को अपने मम्मी या दीदी को बताइए कि दीदी ऐसा करके बनाओ तो तुम्हारा जो आइसक्रीम है वो ज्यादा देर तक बर्फ के फॉर्मेट में रहेगा, यानी सॉलिड फॉर्म में रहेगा। देखिए कैसे ये सॉलिड फॉर्म में ज्यादा देर तक रह सकते हैं। सपोज करिए हम जिस टेम्परेचर पर अभी रह रहे हैं, एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर कितना है? एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर जहां पे हम लोग रहते हैं वो ऑलमोस्ट 35 डिग्री सेल्सियस के आसपास ही हम लोग रहते हैं। 35 degree Celsius is the atmospheric temperature. ये वो टेम्परेचर है जिसपे हम लोग रह रहे हैं। This is that temperature जिसपे हम लोग रह रहे हैं। अब इसको मेल्ट करने में सपोज करिए ये चूंकि एक प्योर आइसक्रीम है, इसमें भी हम लोगों ने कुछ मिलाया नहीं है, pure form of ice cream है, सिर्फ जो भी वो इंग्रेडिएंट डाल के आइसक्रीम बनाया जाता है वो इसका प्योर फॉर्म है। तो ये सपोज करिए मैं बोलता हूं कि इसका मेल्टिंग पॉइंट जो है वो 5 डिग्री सेल्सियस है। 5 डिग्री सेल्सियस पर ये क्या कर जा रहा है, मेल्ट कर जा रहा है। यानी जब आप इसको बाहर रखोगे तो 5 डिग्री सेल्सियस के बाद ये मेल्ट करना स्टार्ट कर देगा और 35 डिग्री सेल्सियस जो कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर है उससे और इसके बीच का जो डिफरेंस है वो कितने का है, ओनली 30 डिग्री सेल्सियस का। 30 डिग्री सेल्सियस का अगर डिफरेंस है तो इसको बहुत देर तक सॉलिड के फॉर्म में रखना मुश्किल है। कब हम इसे ज्यादा देर तक सॉलिड में रख सकते हैं वो समझिए, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हमने क्या किया, इसके अंदर कुछ सॉल्ट के पार्टिकल्स डाल दिए। अब मैंने सॉल्ट डाला, सॉल्ट क्या था, सॉल्ट एक सॉल्यूट है, सॉल्ट एक सॉल्यूट है और वो सॉल्यूट कैसा नेचर का है, वो नॉन वोलेटाइल नेचर का है। नॉन वोलेटाइल नेचर का सॉल्यूट जब हम उसके अंदर डालते हैं, वोलेटाइल नेचर का सॉल्यूट जब हम उसके अंदर डालते हैं तो वो उसके वेपर प्रेशर को क्या कर देता है, रिड्यूस कर देता है, और जिस टेम्परेचर पर ये मेल्ट करेगा उसको भी क्या कर देगा, रिड्यूस कर देगा। अब जो सामान पहले 5 डिग्री सेल्सियस पर मेल्ट कर रहा था, हमने ये सॉल्ट डालकर आइसक्रीम को, अब जो हमारा न्यू मेल्टिंग पॉइंट आया है, अब जो हमारा न्यू मेल्टिंग पॉइंट है वो सपोज करिए -10 डिग्री सेल्सियस हो गया। घटना चाहिए था, क्योंकि जब कभी भी हम कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट किसी सॉल्वेंट में डालते हैं तो वो उसके फ्रीजिंग पॉइंट को क्या कर देता है, डिक्रीज कर देता है। तो जो 5 डिग्री सेल्सियस पर मेल्ट हो रहा था अब कितने डिग्री सेल्सियस पर मेल्ट होगा, -10 डिग्री सेल्सियस पे। यानी अब इसको स्टोर हम कर रहे हैं सपोज किसी फ्रीज के अंदर जो -15 के आसपास है, तो -15 से जब आप उसको बाहर निकालेंगे तो जैसे ही आप उसको बाहर निकाले, बाहर कितना डिग्री सेल्सियस है, 35 डिग्री सेल्सियस। आपका जो सामान है वो कितने पे मेल्ट करता है, -30 पे, -10 पे। अब जो -10 से -35 का जो ह्यूज डिफरेंस है, इतना हीट वो क्या कर सकता है, ले सकता है, तब वो मेल्ट करेगा। यानी जो सामान -10 डिग्री सेल्सियस पे है उसको बाहर निकल के बहुत टाइम तक रखा जा सकता है, बशर्ते उस सामान के जो सामान 5 डिग्री सेल्सियस पर मेल्ट कर जाएगा। क्योंकि जब -10 डिग्री सेल्सियस का कोई सामान आप बाहर निकालोगे तो उसके पास हीट वहां से जो एक्सट्रैक्ट किया गया था वो वापस उसके अंदर डालने के लिए अभी टेम्परेचर डिफरेंस बहुत ज्यादा है। टेम्परेचर डिफरेंस अब कितना है, बाद वाले के साथ अगर आप देखोगे तो टेम्परेचर डिफरेंस कितना का होगा, 45 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर डिफरेंस है। और यहां पर जो टेम्परेचर डिफरेंस था वो मात्र कितने का था, 30 डिग्री का था। अब आप सोचोगे सर ये टेम्परेचर डिफरेंस का कॉन्सेप्ट कहां पर आता है? Heat Q is equal to होता है mc delta T। Change in temperature is directly proportional to heat. तो कितना हीट उसमें लगेगा वो उसके चेंज इन टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करता है। जिसका चेंज इन टेम्परेचर ज्यादा होगा वो ज्यादा देर तक हीट को अपने अंदर स्टोर करके रख सकता है, because -10 degree Celsius से 35 डिग्री सेल्सियस जाने में उसको ज्यादा समय लगेगा बशर्ते 5 डिग्री सेल्सियस टू 35 डिग्री सेल्सियस में, जिसकी वजह से जो अब जो नया वाला आइसक्रीम है जिसमें हमने सॉल्ट के पार्टिकल डाल दिए उसका मेल्टिंग पॉइंट चूंकि कम हो गया, तो इसको अगर आप बाहर निकाल भी दोगे तो इसको मेल्ट करने में पहले से ज्यादा समय लगेगा। तो यहां पर हम सॉल्ट डालकर उसके फ्रीजिंग पॉइंट को कम कर दिए हैं इन ऑर्डर कि जब ये बाहर निकल के एटमॉस्फेयर में रहे तो ज्यादा देर तक बर्फ के जैसे रहे। यहां पर चूंकि temperature was 35 and -10 degree Celsius, इसलिए यहां पे जो मेरा एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर था वो 35 था। लेकिन जो पहले वाला एग्जांपल हम लोगों ने देखा था वहां पे जो एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर था वो कितना था, -30 डिग्री सेल्सियस। चूंकि वो -30 था तो उसके हमें नीचे ले जाना पड़ रहा था सो that कि ये इसको आसानी से पिघला सके। वहां पे हमारा एम था कि वहां का बर्फ पिघल जाए, यहां हमारा एम है कि हमारा बर्फ न पिघले। Depending upon the atmospheric temperature आप डिसाइड कर सकते हैं कि क्या करना है। अल्टीमेटली दोनों ही केस में हमने जो सॉल्यूट था उसको ऐड करके उस पर्टिकुलर सॉल्वेंट का फ्रीजिंग पॉइंट को कम कर दिया। एक केस में फ्रीजिंग पॉइंट कम किया तो वो मेल्ट कर गया, दूसरे केस में फ्रीजिंग पॉइंट रिड्यूस किया तो मेल्ट होने में समय ज्यादा लगा। समय ज्यादा कब लग रहा है? जब आपका एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर काफी ज्यादा था तो आपके पास जो मेल्टिंग पॉइंट था उसके बीच का डिफरेंस बढ़ गया, तो ज्यादा समय तक वो सॉलिड के जैसा रह सकता है क्योंकि उसके अंदर हीट ज्यादा देना होगा उसको मेल्ट करने के लिए। सेकेंड वाले केस में जो हमने पहला वाला केस पढ़ा था वहां पे हम सॉल्ट डालकर उसको मेल्ट कर रहे थे, इसलिए हम उसे मेल्ट कर पा रहे थे क्योंकि जो एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर था उससे कम हमने उसके टेम्परेचर को कर दिया ताकि आसानी से क्या कर जाए, मेल्ट कर जाए। तो एक जगह हमने मेल्ट करने के लिए नमक डाला, एक जगह हमने मेल्ट ना हो इसके लिए नमक डाला है, पर दोनों ही केस में फ्रीजिंग पॉइंट को हमने क्या कर दिया, डिक्रीज कर दिया या डिप्रेस कर दिया बाय एडिंग अ सॉल्ट या solute which is non volatile in nature. Hope कि ये जो एग्जाम्पल मैंने आपको कहा है ये आपको पूरा अच्छे से समझ में आ गया। ये अगर समझ में आ गया तो इसके बाद जो ग्राफ वगैरह है या जो मैं मॉलिक्यूलर मास निकालूंगा वो तो काफी आसान है, क्योंकि वो तो चीजें ऐसी है जो मैं ग्राफ बनाऊंगा तो आप देख के समझ जाएंगे, फॉर्मूला है उसको भी मैं डिराइव करूंगा आप समझ जाएंगे। पर ये डे टू डे लाइफ में यूज होने वाले कॉन्सेप्ट है कि आइसक्रीम बनाते वक्त अगर हम नमक डाल देते हैं तो उसका टेम्परेचर जो मेल्टिंग पॉइंट है उसको हम रिड्यूस कर देते हैं तो वो ज्यादा देर तक बर्फ के जैसा रहेगा, यानी उसको मेल्ट करने में ज्यादा एनर्जी लगेगी। वेयरएज जब हम कोई बर्फ के इलाके में रहते हैं और वहां पे अगर मेरे को रास्ता क्लियर करना है तो मैं नमक वगैरह डाल के वहां के आइस का टेम्परेचर को रिड्यूस कर दूं, इतना रिड्यूस कर दूं कि जो वहां का एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर है उससे भी कम हो जाए, ताकि उसको आसानी से मेल्ट किया जा सके। ये एक छोटा सा एग्जाम्पल जो कि हमें बहुत अच्छे से समझ में आना चाहिए, और यही एग्जाम्पल जो मैं अभी दे रहा हूं यही आपको नॉलेज दे रहा है, क्योंकि ये आप सीख रहे हैं। भाई क्लास में आए हैं, आप पढ़ रहे हैं, आप कुछ थ्योरी पढ़ रहे हैं, वो थ्योरी को अगर मैं डे टू डे लाइफ में यूज ना कर पाऊं तो उस थ्योरी का कोई मतलब नहीं है। मेरा तो यही मानना है कि फिजिक्स और chemistry चाहे आप जो भी पढ़ें, अगर जो मैं पढ़ रहा हूं उसे मैं डे टू डे लाइफ में यूज ना कर पाऊं तो फिर पढ़ाई बेकार है। डन। वही ऐसे ही समझिए, जैसे डॉक्टर कोई बन गया और उसे ऑपरेशन ना आता हो, क्या फायदा वैसा पढ़ाई करके, वैसा ही कुछ, ठीक है। अब देखिए ये अगर बातें आप समझ गए होंगे तो वहां पे नीचे एक जरा लाइन लिखिए, एक स्टेटमेंट लिखिए, when a non-volatile solute is added to solvent, when a non-volatile solute is added to solvent, the freezing point of thus formed solution is always lower than that of pure solvent as the vapor pressure of the solvent decreases in presence of the non-volatile solute, in presence of the non-volatile solute. This difference in the freezing point is known as depression in freezing point. This difference in the freezing point is known as the depression in freezing point. ध्यान से देखिए, मैं ग्राफ बना रहा हूं। ग्राफ क्या है? Again it is a graph of vapor pressure versus temperature का ग्राफ है। ऐसा ही एक ग्राफ हमने एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट में भी बनाया था। ध्यान से देखिए, वेपर प्रेशर और टेम्परेचर के बीच में हम ग्राफ बना रहे हैं, तो एक ऐसा पॉइंट जिसके ऊपर जो आपका वेपर प्रेशर ऑफ सॉलिड और लिक्विड क्या हो जाए, बराबर हो जाए, वो हमने ये लाइन ऐसा बना लिया है। अब ध्यान से देखिए, ये सॉलिड स्टेट है, ये मैं ऐसा सॉलिड स्टेट बना रहा हूं और इस पॉइंट पर ये लिक्विड स्टेट का ग्राफ है। This is frozen state, this is frozen state and this is liquid state, this is liquid state. यानी इस टेम्परेचर के आगे इस तरफ जो आपका सब्सटेंस है वो लिक्विड स्टेट में रहेगा और इस टेम्परेचर के पीछे जो आपका सब्सटेंस है वो सॉलिड स्टेट में रहने जा रहा है। अब ध्यान से समझिए, ध्यान से समझिए। अब हमने क्या किया, इस पर्टिकुलर जो सब्सटेंस था जो कि ऑलरेडी बर्फ बना हुआ है, इसके अंदर हमने क्या ऐड कर दिया, इसके अंदर हमने सॉल्यूट ऐड किया जो कि एक स्पेशल टाइप का सॉल्यूट है जो कि नॉन वोलेटाइल नेचर का है। जब हम इस जमे हुए चीज के अंदर, सॉल्वेंट के अंदर सॉल्यूट को ऐड करेंगे तो वो उसका वेपर प्रेशर को क्या कर देगा, कम कर देगा। अब अगर जो मैं इसका वेपर प्रेशर कम कर दूं, तो अभी जो वेपर प्रेशर है इसे मैं V1 बोलूं, तो जो मेरा नया वेपर प्रेशर होना चाहिए वो कुछ कम होना चाहिए। तो मैं इसको यहां से क्या कर दे रहा हूं, डिक्रीज कर दे रहा हूं। अगर मैं यहां से ऐसा डिक्रीज करूंगा तो जो सॉल्यूशन का ग्राफ होगा, वो ये जो लिक्विड स्टेट वाला ग्राफ होगा वो अब कहीं यहां आ जाएगा, वो अब कहीं पर यहां पर आ जाएगा। अब अगर वो ग्राफ सपोज करिए यहां आ गया, तो ये अब आपका क्या हो गया, solution, this is your solution state, जो कि अभी भी आपका फ्रीजिंग स्टेट है। अब ये फ्रोजन स्टेट और जो सॉल्यूशन अभी फॉर्म हुआ है उसके बीच का जो टेम्परेचर, उसके बीच का जो प्रेशर है वो क्या हो गया, रिड्यूस हुआ। प्रेशर रिड्यूस हुआ तो जो करस्पॉन्डिंगली टेम्परेचर था वो भी क्या हो गया, कम हो गया। इसे मैं TF not बोलता हूं और इसे मैं TF बोलता हूं। तो ये पहले जिस टेम्परेचर पर ये फ्रीज कर रहा था उसको आपने रिड्यूस करके क्या कर दिया, थोड़ा सा कम कर दिया। तो डेल्टा TF यानी डिफरेंस इन freezing point कितना डिप्रेस किया, फ्रीजिंग पॉइंट कितना कम हुआ, तो इन दोनों में बड़ा कौन है, TF naught minus TF will be the value of delta TF। Delta TF is depression in freezing point. तो उसके नीचे लिख लें, delta TF is the depression in freezing point and TF naught is the freezing point of pure solvent and TF is the freezing point of the solution। तो solution state का हमने वेपर प्रेशर क्या कर दिया, कम कर दिया। वेपर प्रेशर कम हुआ तो जो पॉइंट जिस पर ये फ्रोजन फ्रीज कर जाएगा, ये सॉल्यूशन फ्रीज कर जाएगा, वो क्या हो गया, रिड्यूस कर गया। रिड्यूस किया तो उसके करस्पॉन्डिंगली टेम्परेचर भी पीछे की ओर शिफ्ट कर गया। वेपर प्रेशर कम हुआ तो टेम्परेचर भी कम हो गया। टेम्परेचर कम हुआ तो ये आपका वो टेम्परेचर था तब आप प्योर सॉल्यूट यानी प्योर सॉल्वेंट में थे, और जब आपने इसमें सॉल्वेंट ऐड किया या सॉल्यूट ऐड किया तो सॉल्यूशन स्टेट का फ्रीजिंग पॉइंट हमने क्या कर दिया, रिड्यूस कर दिया, जिसकी वजह से जो इसका टेम्परेचर है वो क्या हो गया, रिड्यूस कर गया। And delta TF is equal to TF naught minus TF के बराबर हो गया। डन। अब experimentally it is found that, experimentally इसे ऐसा पता किया गया है कि ये जो डेल्टा TF है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मोलालिटी है। मैंने आपको डेल्टा TB के बारे में भी बताया था। Experimentally it is found that ये जो डेल्टा TF है वो मोलालिटी के बराबर होता है, और वो किस तरह के सॉल्यूशन के लिए होता है, डाइल्यूट सॉल्यूशन। डाइल्यूट सॉल्यूशन मतलब जो आपका सॉल्यूट का मात्रा है वो क्या है, थोड़ा सा कम है। और इस डेल्टा TF को जब हम is equal to में लिखेंगे तो यहां पर एक कांस्टेंट K आएगा जिसे मैं KF बोलता हूं। वहां पर जो कांस्टेंट आया था उसको KB बोला था, यहां जो कांस्टेंट आया उसे KF बोल रहे हैं। F इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये फ्रीजिंग पॉइंट है, और वहां यानी Elevation in Boiling point में जो कांस्टेंट आया था वहां पे हमने KB बोला था। Delta TF is equal to KF into M, where KF is constant of proportionality and is also known as molar freezing point depression constant और मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट और क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। याद करिए KB को हमने क्या बोला था, इब्लियोस्कोपिक कांस्टेंट। KF को क्या बोल रहे हैं, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट, जिसका यूनिट होता है kelvin kg mole inverse, kelvin kg mole inverse. Done. यहां तक मेरे ख्याल से आपको कोई डाउट नहीं होगा। अगर ये ग्राफ आपका क्लियर है तो ग्राफ क्लियर होने के बाद नेक्स्ट जो हमारा काम होता है वो होता है determination of molar mass of solute. तो नेक्स्ट हेडिंग आपको इसी के नीचे लिखना चाहिए। होप कि ग्राफ आपने बना लिया है, यहां लिखें determination of molar mass of solute. ये जो वैल्यू है ये मुझे अभी रिक्वायर्ड होगा, इसलिए अभी मैं इसे ऐसे ही छोड़ दे रहा हूं, और अभी हम लोग इसका डेरिवेशन करेंगे determination of molar mass of solute का। अब देखिए अगेन डेफिनेशन कहां से स्टार्ट होगा, definition will start from molality. Molality क्या होती है? मोलालिटी is equal to होता है moles of solute by mass of solvent इन, अगर ग्राम लिख रहे हैं तो यहां पे मुझे क्या करना होगा, 1000 से मल्टीप्लाई करना होगा। यानी ये जो मोलालिटी है जो हमने यहां पर लिखा है उसको अगर मैं अगले इस पे लिखूं तो मैं क्या लिखूंगा, moles of solute by weight of solvent. मुझे याद आ रहा है शायद 1 को हमने सॉल्वेंट माना था या 2 को माना था, आप सॉल्वेंट ही लिख रहा हूं, मुझे ध्यान नहीं है लास्ट क्लास में क्या कन्वेंशन लिया था, इनटू 1000। यहां तक मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब moles can be written as mass upon molecular mass, molecular mass whole divided by weight of solvent into 1000। अब इस m के जगह पर क्या मैं m is equal to delta TF by KF लिख सकता हूं? तो मैं यहां पे लिख रहा हूं, इसको आप इक्वेशन नंबर 1 मान लेना और इसको इक्वेशन नंबर 2 मान लेना और लिखना कि फ्रॉम इक्वेशन 1 एंड 2 आप ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर रहे हो। तो यहां आप क्या लिखोगे, delta TF by KF is equal to mass को m1 by molecular mass को मैं m1, तो इसे ना 2 मान लेता हूं सॉल्यूट को, तो 2 मान लेता हूं, तो ये हो जाएगा इंटू 1000 डिवाइडेड बाय W2। आपको क्या चाहिए, आपको m1 की वैल्यू चाहिए। m1 एक तरफ रख के बाकी सारी चीजों को एक तरफ कर लो, क्या आएगा, m1 is equal to ऊपर kf multiply हो गया, m1 into kf into 1000 whole divided by delta TF into weight. ये जो आपका फॉर्मूला बना, this is only molecular mass of solute, that is m1 is equal to Kf into m1 into 1000 whole divided by delta TF into W2। तो ये आपका पूरा का पूरा वो बन गया। यहां पे ना ये मास है, m1 is the mass of solute, Kf is the cryoscopic constant, 1000 तो जो हमने कन्वर्जन में लाया था, delta TF, W2 is weight of solvent। तो ये ना मास ऑफ सॉल्वेंट, आप ना इसे W2 की जगह M of 2 भी लिख सकते हैं। देख लीजिएगा, वेट लिखिए या मास लिखिए, मास ऑफ सॉल्वेंट है तो आप इसे M2 भी लिख सकते थे, तो आप इसे M2 भी लिख सकते हैं। मैं ऐसा करता हूं यहाँ पे बाजू में M2 लिख ही देता हूं, सो that कि अगर मान लीजिए कल को कोई कंफ्यूजन ना हो, इसे मैं M2 लिख देता हूं। किसके जगह पे आप M2 भी लिखेंगे तो वो क्या होगा, सही होगा। देखिए कन्वेंशन है, एग्जाम में तो क्वेश्चन में लिखा रहेगा कि मास ऑफ सॉल्यूट इतना है, मास ऑफ सॉल्वेंट इतना है, जो भी लिखा रहेगा उसके करस्पॉन्डिंगली यूज कर लीजिएगा। This is merely a convention. Last class का चूंकि मुझे कन्वेंशन ध्यान नहीं आ रहा है इसलिए मैंने अभी ये दोनों ही लिख दिया है। अब जो कन्वेंशन सही हो आप उसे यूज कर लीजिएगा। चूंकि लास्ट क्लास का मेरे को बिल्कुल भी ध्यान नहीं आ रहा इसलिए मैं कुछ भी याद नहीं मेरे को कि किस क्या कन्वेंशन लिया था मैंने। तो हो कि ये मॉलिक्यूलर मास का जो डेरिवेशन है वो भी आपको समझ में आ गया। तो यहां तक समझने के बाद हमने जो colligative properties का तीसरा वाला जो प्रॉपर्टी है, that is elevation in Depression in freezing point वो भी खत्म कर लिया है। And we are moving to the next concept, that is osmosis and osmotic pressure. अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है that is osmosis and osmotic pressure. बहुत ही अच्छे से समझिएगा क्योंकि ये भी हमारे डे टू डे लाइफ में एक एग्जांपल से इसका बहुत ज्यादा ताल्लुकात है। जो पानी हम लोग पीते हैं वो आरओ वाटर है। आजकल अधिकांश लोगों के घर में वो आरओ वाटर ही आता है। या इवन जो वाटर प्यूरिफायर जितने भी लोग आजकल ऐड कर रहे हैं वो एक्वागार्ड हो या फिर केंट हो, ये सारे कहते हैं कि हमारा पानी आरओ वाटर है। अब आरओ वाटर आप पी रहे हैं लेकिन आपको पता नहीं है कि आरओ वाटर कैसे है, मतलब आरओ का फुल फॉर्म क्या है। कुछ लोगों को तो यही नहीं पता होता कि आरओ का फुल फॉर्म क्या है। आरओ मतलब reverse Osmosis. और कुछ लोग ये भी नहीं जानते कि अच्छा reverse Osmosis तो पता है कि भाई चलो RO water is reverse osmosis, but उन्हें ये नहीं पता होता है कि ये अंदर क्या चल रहा है, मतलब मैकेनिज्म क्या है। और वो जो भैया आते हैं, जो आदमी आता है आपका सर्विस करने के लिए, वो आपसे कहता है अच्छा नहीं आप नहीं समझोगे ना, ये आरओ वाटर है, इसके अंदर वो फिल्टर विल्टर लगे रहते हैं और वो फिल्टर को साफ करना रहता है, काफी महंगा आता है और बहुत सारा मैकेनिज्म है। आप अगर आपको पता है कोई भी चीज दुनिया में, जो भी आपको अगर किसी चीज का नॉलेज है तो वो आपको धूर नहीं बना सकता, आप बेवकूफ नहीं बन सकते। लेकिन अगर आपको उसका नॉलेज नहीं है तो आप 100% आसानी से धूर या बेवकूफ बन सकते हैं, या कोई भी आपका काट के जा सकता है। क्लासरूम में होते तो शायद मैं कहता कि राहुल गांधी बना के जा सकता है। तो ये चीज को थोड़ा सा ध्यान रखना है कि कोई भी चीज जो हम पढ़ रहे हैं तो उसको उतना पढ़िए कि आप उसको practically day to day life में यूज कर पाइए, तब ना पढ़ाई का फायदा हुआ कि आप पढ़ रहे हैं और आप उसको यूज भी कर पा रहे हैं। तो पहले हम osmosis पढ़ेंगे कि osmosis क्या होता है, फिर हम पढ़ेंगे Osmotic pressure क्या है, और ये दोनों कॉन्सेप्ट जब समझ जाइएगा तो osmosis का उल्टा होता है reverse Osmosis. डन। ये सारी चीजें अभी हम लोग समझने वाले हैं। तो पहले आप osmosis का डेफिनेशन लिख लीजिए, फिर मैं समझा देता हूं कि osmosis क्या होता है। सिर्फ उसका डेफिनेशन लिखिए, बाकी मैं समझाता हूं। Right, the phenomena of flow of solvent molecule through a semi permeable membrane, underline करिएगा, semi permeable membrane molecules from pure solvent to solution side is known as osmosis, is known as osmosis। देखिए क्या हो रहा है, ध्यान से समझिएगा। ये हमारा कंटेनर है और ये भी एक हमारा कंटेनर है, ये दोनों ही कंटेनर है। एक कंटेनर में हमने प्योर सॉल्वेंट को ले रखा है और दूसरे कंटेनर में सॉल्यूशन है। दूसरे कंटेनर में क्या है? सॉल्यूशन है, और solution obviously solvent plus solute को मिलकर बना है। ये सारा चीज हम colligative properties में पढ़ रहे हैं। सॉल्यूट के डालने से जो प्रॉपर्टी चेंज कर जाए उसी को हम colligative property कहते हैं। अब इस दोनों के बीच में एक कनेक्शन स्टैब्लिश किया जा रहा है, ध्यान से देखिएगा, इन दोनों के बीच में एक कनेक्शन स्टैब्लिश किया जा रहा है और वो कनेक्शन कैसा स्टैब्लिश हुआ है वो भी हम लोग समझते हैं। वो एक इस तरह का कनेक्शन स्टैब्लिश हुआ है जिस कनेक्शन में यहां पर जो मेम्ब्रेन यूज किया गया है उसका एक स्पेशल नाम है, that is semi permeable membrane. Membrane semi permeable मतलब कुछ चीजों को तो इधर से उस पार जाने की परमिशन है, लेकिन कुछ चीजों को इधर से उस पार जाने की परमिशन नहीं है। ऐसा कुछ चीज जो परमिशन तो दे लेकिन आधा आधा परमिशन है, तो सेमी वर्ड इसलिए पढ़ा होगा। परमिएबल मतलब परमिशन और मेम्ब्रेन मतलब एक तरह का फिल्टर या एक तरह का पर्दा जो इस तरफ से उस तरफ या उस तरफ से इस तरफ किसी भी सामान को आने जाने की अनुमति देता है, पर आधा अधूरा अनुमति देता है, पूरा पूरा अनुमति नहीं देता, इसलिए सेमी वर्ड लगाया गया है। डन। अब डेफिनेशन में पढ़िए, देखिए क्या कह रहा है, the phenomena of flow of solvent molecule. क्या हो रहा है? सॉल्वेंट मॉलिक्यूल फ्लो कर रहे हैं from molecule through a semi permeable membrane, molecules from pure solvent to solution side. Pure solvent से solution side पर जो आपका प्योर सॉल्वेंट का मॉलिक्यूल है वो क्या कर रहा है? मूव कर रहा है। ये आपका प्योर सॉल्वेंट का मॉलिक्यूल इस तरफ से जो उस तरफ जा रहा है, इस प्रोसेस को हम osmosis बोलते हैं। क्या कहते हैं? osmosis बोलते हैं। यानी डेफिनेशन बोल रहा है कि हायर कंसंट्रेशन से सामान लोअर कंसंट्रेशन की ओर जा रही है। सामान मतलब मॉलिक्यूल, हायर कंसंट्रेशन से molecule is moving from higher concentration to lower concentration. यानी जब कभी भी कुछ इस तरह का अरेंजमेंट हो जाए जिसके अंदर बीच में एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन हो, एक तरफ सॉल्वेंट हो, दूसरे तरफ सॉल्यूशन हो, तो जो सॉल्वेंट के molecules from higher concentration to lower concentration move कर रहे हैं, उसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? osmosis कहते हैं। अब ये जो मेम्ब्रेन है इसके दो प्रकार हो सकते हैं। पहला या तो वो नेचुरल होगा, दूसरा वो मैन मेड होगा। अगर वो नेचुरल है तो जो चीज इस मेम्ब्रेन की जगह पर यूज होता है उसको हम लोग कहते हैं पिग्स ब्लैडर।
सुअर जो होता है उसका जो ब्लैडर होता है, जैसे हमारा गॉल ब्लैडर है, ऐसे ही सुअर का जो ब्लैडर कुछ होता होगा, उसके मेम्ब्रेन को जब यूज करते हैं तो उसको हम लोग वहां पे यूज करते हैं सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, यानी उसका नेचर कुछ सेमी परमिएबल जैसा होता होगा, जो कि नेचुरल है, ऑब्वियस है, जब हम पिग से लेकर आ रहे हैं तो नेचुरली होगा, वो भी यहां पर यूज होता है। तो आप याद करिए ना, जब एक्वागार्ड या ये जो वाटर प्यूरिफायर बिल्कुल एकदम नए नए फेज में आया था, आप लोग छोटे रहे होंगे, मतलब मैं 2002-3 की बात बोल रहा हूं, उस टाइम पता नहीं आप लोग का जन्म हुआ था कि नहीं हुआ था, मुझे ध्यान नहीं है, मैं छोटा था उतना मुझे याद है। तो उस टाइम पे ना काफी तेज हल्ला हुआ था कि जानवर का कुछ वो सामान उसके अंदर यूज हो रहा है, इसलिए पानी मतलब नेगेटिव एडवर्टाइजमेंट काफी तेज हुआ था उस टाइम पे एक्वागार्ड के अगेंस्ट में, कि जो मेम्ब्रेन यूज कर रहे हैं वो जानवर से निकलता है, अब जानवर में भी खास करके सुअर से निकलता है, तो थोड़ा हमें मतलब सुअर के प्रति हमारा जो नजरिया है वो भी थोड़ा सा ज्यादा ही खराब है, जिसके वजह से एक गलत टाइप की धारणा आ रही कि अरे यार ये सुअर से शरीर से और फिर मतलब उसका पानी पीना, मतलब थोड़ा सा अजीब टाइप का। तो उस टाइम पे काफी नेगेटिव एडवर्टाइजमेंट हुआ था, और नेगेटिव एडवर्टाइजमेंट जिन लोगों ने किया था, क्योंकि उस टाइम एक्वागार्ड काफी नया नया था, काफी एक्सटेंसिव एड उसका चल रहा था कि आप जो पानी पी रहे हैं वो शुद्ध नहीं है, आप आरओ वाटर पीजिए, आप एक्वागार्ड से जो निकलने वाला पानी है वो पीजिए। तो जब कभी भी कोई अच्छा काम कर रहा होता है ना, तो उसके अगल बगल वाले उसको गिराने के लिए बहुत कुछ करते हैं, तो उसमें ये भी एक प्रोसेस था। फिर एक्वागार्ड एक एड के साथ आया कि नहीं नहीं हम कोई जानवर वगैरह को यूज नहीं करते हैं, हम मैन मेड यूज कर रहे हैं, और वो जो मैन मेड मेम्ब्रेन है वो सेलुलोज से बनता है। तो लिख लीजिएगा एक नाम, सेलोफेन, CELLOPHANE। ये सेलोफेन नाम का एक सिंथेटिक मतलब मैन मेड जो सिंथेसाइज किया जा सकता है लेबोरेटरीज में, जो मैन्युफैक्चर किया जाता है, उसमें सेलोफेन नाम का एक मेम्ब्रेन होता है जो इसके जगह पर लगाते हैं। तो पहले कब जब व्यवस्थाएं नहीं रही होंगी तो हो सकता है किसी जमाने में पिग्स मेम्ब्रेन यूज हुआ होगा या पिग का जो ब्लैडर है वो कभी यूज हुआ होगा, पर हम लोग जो पानी पी रहे हैं उसमें जो मेम्ब्रेन यूज होता है वो सिंथेटिक है या मैन मेड है या इंडस्ट्रीज में बनता है, और वो जिस चीज से बनता है उसको हम लोग सेलोफेन बोलते हैं। तो ये सेलोफेन क्या होता है, वो यहां पर लगा होता है जो कि सेमी परमिएबल नेचर का होता है, और वो हायर कंसंट्रेशन से सामान को किस तरफ भेजता है, लोअर कंसंट्रेशन की ओर भेजता डालता है। तो लिख लीजिएगा इस तरफ osmosis में जो मॉलिक्यूल्स हैं वो मूव करते हैं from higher concentration term to lower concentration term. The movement is from higher concentration term to lower concentration term. ध्यान रखिएगा ये मैं कब लिख रहा हूं, जब वो osmosis फेनोमेना हो रहा है, मैं उस टाइम की बात कह रहा हूं। अब उसके नीचे ये डायग्राम आपने बना लिया होगा, तो उसके नीचे वही सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन का डेफिनेशन लिख लीजिए, right. Semi permeable membrane is the membrane which allows solvent molecule like water to pass through their holes but Binds the passage for molecules of solute like salt। ठीक है, तो कह रहा है कि ये जो मेम्ब्रेन है वो सेमी परमिएबल होता है, यानी सिर्फ सॉल्वेंट के पार्टिकल को पास करने देता है, सॉल्यूट के पार्टिकल को पास करने नहीं देता है। ऑब्वियसली है, तभी ना इसको सेमी परमिएबल बोला गया। सेमी परमिएबल मतलब कुछ चीजों को पास करने दे और कुछ को पास न करने दे। तो कह रहा है कि सॉल्वेंट को तो पास करने देगा पर सॉल्यूट को पास करने नहीं देगा। खैर वो तो अभी हमें काम में नहीं आने वाला है, क्योंकि अभी तो हम सिर्फ प्योर सॉल्वेंट को कहां भेज रहे हैं, उस तरफ भेज रहे हैं। अब यहां पर एक छोटा सा कॉन्सेप्ट घुसता है जिसका नाम है Osmotic pressure. बोर्ड पर तो लिखा हुआ है Osmotic pressure क्या होता है। Osmotic pressure के बारे में समझते हैं, what is osmotic pressure. उसके पहले मैं चाहूंगा कि अगर आप लोगों ने ये लिख लिया है तो ये वाला जो मैंने लिखा था उसे मैं थोड़ा देर के लिए मिटा रहा हूं। ये लोअर कंसंट्रेशन और हायर कंसंट्रेशन जो लिखा था उसे मैं मिटा रहा हूं। ऑलरेडी आप लिख चुके होंगे इसलिए मैं इसे मिटा दे रहा हूं। अब देखिए ये आपका क्या है, सॉल्वेंट पार्टिकल है जो कि प्योर फॉर्म में है, और इस तरफ आपके पास क्या है, इस तरफ आपके पास सॉल्यूट भी है और सॉल्वेंट भी है। तो ब्लू से तो मैं सॉल्यूट को बना देता हूं, सॉल्यूट के पार्टिकल्स को ब्लू से दिखा रहा हूं, और साथ साथ इसके अंदर क्या होगा, सॉल्वेंट को ब्लू से दिखा रहा हूं, तो सॉल्यूट को मैं ब्लैक से दिखा देता हूं ताकि इस तरफ तो दोनों ही पार्टिकल्स प्रेजेंट होंगे, इसलिए दो कलर यूज कर रहा हूं ताकि आप समझ पाए कि सॉल्यूट इस तरफ प्योर है ब्लू फॉर्म में, इधर ब्लू और ब्लैक दोनों का कॉम्बिनेशन है, ताकि आप समझ पाए। अब देखिए दोनों का जो कंटेनर है वो ढक्कन खुला हुआ है। अगर ढक्कन खुला हुआ है तो इस तरफ भी क्या लग रहा होगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा होगा, और इस तरफ भी क्या लग रहा होगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा होगा। डन। अगर ऐसा हो रहा है तो Osmotic pressure को समझते हैं। Osmotic pressure वो प्रेशर है, या मैं बोलूं वो एक्स्ट्रा प्रेशर है जिसको लगाने के बाद आप ये जो osmosis फेनोमेना है इसको आप रोक दें। ये osmosis जो हो रहा है, osmosis होना मतलब pure solvent molecule is moving from pure solvent side to solution side. Solvent molecule pure solvent से सॉल्यूशन की तरफ जो मूव कर रहे हैं, इतना प्रेशर, एक्स्ट्रा प्रेशर जिसको हम लोग पाई से डिनोट करते हैं, this osmotic pressure is denoted by pi, इसको इस तरफ से लगा दिया जाए ताकि ये जो मूवमेंट ऑफ मॉलिक्यूल है वो क्या हो जाए, रेस्ट्रिक्ट हो जाए। मतलब ये मॉलिक्यूल यहां तक तो आ पा रहा है पर इसको क्रॉस नहीं कर पा रहा। क्रॉस कब नहीं कर पाएगा, जो इधर का प्रेशर है वो इतना हो जाए, वो इतना हो जाए, ये जो Osmotic pressure है वो यहां पर इतना प्रेशर बना दे कि इस सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से सॉल्वेंट इस तरफ से उस तरफ ना जा पाए।
उसको क्या बोलते हैं? Osmotic pressure. ये जो पाई मैंने लिखा है यही वो एक्स्ट्रा प्रेशर है जो इस तरफ से लगाया जाएगा तो ये लिक्विड को इधर से, इस तरफ से जो लिक्विड उधर जा रही थी उसको यहां पर लाके रोक देगा। डन। उस प्रेशर को आप क्या बोलते हैं? Osmotic pressure. The pressure at which osmosis process is refrained, मतलब वो होना बंद हो जाए, उस प्रेशर को आप क्या बोलते हैं? Osmotic pressure बोलते हैं। तो ये डायग्राम दोबारा से बनाइएगा, पर कब बनाइएगा? जब मैं Osmotic pressure का डेफिनेशन लिखवा दूं। तो लिखिए, right, the osmotic pressure of a solution. अच्छा, Osmotic pressure किधर लगता है? सॉल्यूशन की साइड पे, इसलिए उसने बोला है the osmotic pressure of solution is the excess pressure that must be applied to the solution to prevent osmosis, that is to stop the passage of solute, to stop the passage of solvent molecule through the semi-permeable membrane into the solution. वो प्रेशर जो इस सॉल्वेंट मॉलिक्यूल को सॉल्वेंट साइड से सॉल्यूशन साइड को जाने पर रोक दे, वो excess pressure is known as osmotic pressure. Done. यहां तक आपको समझ में आ गया? अगर यहां तक समझ में आ गया तो ये डायग्राम आप दोबारा बनाइए कि ये जो एक्स्ट्रा पाई है, ये pi is that osmotic pressure at which जो सॉल्वेंट यहां से वहां जा रहे थे वो अब जाना बंद हो चुके हैं। डन। यहीं पर मैं आपको आरओ का कॉन्सेप्ट भी सिखा देता हूं, यानी आरओ मतलब reverse Osmosis और वाटर प्यूरिफाई उससे कैसे होता है यहीं पर बता देता हूं, क्योंकि ये डायग्राम वापस एक बार और आपको ना बनाना पड़े, इसी डायग्राम में आप समझ लीजिए। अब देखिए क्या हो रहा है, हम लोग जो पानी पीते हैं उसके अंदर क्या पाया जाता है? हमारे पास जो पानी है उसके अंदर दो चीजें हैं, एक सॉल्वेंट है जो हमारा क्या है, वाटर है, दूसरा सॉल्यूट है जो इंप्योरिटी है, this is impurity, this is impurity. Solvent is water and solute is impurity. आप क्या चाहते हो कि गंदा पानी जो सॉल्यूशन है किन चीजों से मिलकर, सॉल्वेंट और सॉल्यूट से मिलकर बना है, उसमें से सिर्फ जो वाटर है वही हमें मिलना चाहिए नल से। यानी जो वाटर प्यूरिफायर्स के बाद जो ग्लास में आप पानी लेते हैं उस टाइम आप क्या चाहते हो, आप क्या चाहते हो ये दोनों मिलके पीने या सिर्फ पानी पिए? आप सिर्फ पानी पीना चाहते हो, आप सॉल्यूट इंप्योरिटी नहीं पीना चाहते। तो कुछ ऐसा होना चाहिए कि ये इस तरफ जो आपका सॉल्यूशन है इसमें से सॉल्यूट तो इसी तरफ रह जाए और सॉल्यूशन में से सॉल्वेंट उस तरफ से इस तरफ आ जाए। अब इधर से उधर जा रहा था तो क्या बोल रहे थे? osmosis. कुछ ऐसा हो जाए कि अब पानी में से सॉल्वेंट उधर से इस तरफ आ जाए। उधर से इस तरफ कब आएगा? जब जो प्रेशर आपने यहां पे अप्लाई किया है, that osmotic pressure, osmotic pressure यानी जो पी एक्सटर्नल आप अप्लाई कर रहे हैं, वो पी एक्सटर्नल क्या होना चाहिए? ग्रेटर देन Osmotic pressure होना चाहिए, यानी P external should be greater than pi। अगर ऐसा कुछ कंडीशन हो गया तो जो सॉल्वेंट इधर से उधर जा रहा था osmosis के केस में, आपने Osmotic pressure लगाकर इस सॉल्यूट के मॉलिक्यूल को यहीं पर रोक दिया ताकि ये इधर से इधर ना जा पाए। अब आप क्या बोल रहे हो कि अब मैं इतना एक्स्ट्रा प्रेशर, ये पी एक्सटर्नल उतना दूं कि ये Osmotic pressure से ज्यादा हो जाए। अगर ये Osmotic pressure से ज्यादा होगा तो इधर से ये जो सॉल्यूट सॉल्वेंट के पार्टिकल हैं, एक्चुअली मेरे को ये ना पूरा ब्लू से बनाना चाहिए, क्यों? क्योंकि सॉल्यूट सॉल्वेंट के जो पार्टिकल हैं वो ब्लू कलर से हैं, तो जो सॉल्वेंट के पार्टिकल्स हैं वो एक्स्ट्रा प्रेशर की वजह से इस तरफ से किस तरफ आ जाएंगे? इस तरफ। तो उस केस में जब सॉल्वेंट के पार्टिकल्स सॉल्यूशन साइड से प्योर सॉल्यूट प्योर सॉल्वेंट के साइड पर आ जाएंगे, उस टाइम पर जो फेनोमेना होगा, पहले उसको क्या लिखेंगे? उसको हम लोग लिखेंगे reverse Osmosis. Osmosis का उल्टा। osmosis में हायर कंसंट्रेशन से कहां मूव कर रहा था? लोअर कंसंट्रेशन को। ये मैंने अभी थोड़ी देर पहले लिखा था। अब जब आरओ होता है, यानी जब reverse Osmosis होता है, तो molecule is moving from lower concentration to higher concentration. तो आरओ के केस में इस तरह का मूवमेंट होता है और ओ के केस में there is a movement from higher concentration to lower concentration. तो आरओ के टाइम पे क्या होगा, इसमें से इंप्योरिटी जो आपके सॉल्यूट के पार्टिकल है वो गंदगी इसी तरफ रह जाएंगे, और जो आपका पानी है, जो उस तरफ सॉल्वेंट में पानी था वो किधर आ गया, प्योर सॉल्वेंट की साइड पे आ गया। अब आपने यहां पर क्या करना है, एक नल लगा लेना है और उस नल से आप आसानी से क्या करोगे, पानी को ग्लास में ले सकते हो। इस तरीके से आप पानी को आसानी से अचीव कर सकते हो। डन। ये इस तरफ जो नल से पानी निकलेगा वो 100% प्योर वाटर होगा, क्योंकि इंप्योरिटी वहीं रह गई। और जो भैया आपके घर में आते हैं वो कौन सा फिल्टर चेंज करने आते हैं, वो यही वाला फिल्टर जो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है जो कि सेलोफेन से बना हुआ है, वही चेंज करने आते हैं। ध्यान रखिएगा, सिर्फ वही चेंज करें, उसकी कीमत बाजार में 800 से 1000 रुपए होती है। अगर वो आपसे इसी काम का 5000 6000 रुपया मांग रहे हैं, इसका मतलब कहीं ना कहीं वो आपको बनाकर जा रहे हैं, ठीक है। तो ये जो पूरा कॉन्सेप्ट है प्यूरिफिकेशन का, इसी को हम लोग वाटर प्यूरिफायर बोलते हैं और reverse Osmosis बोलते हैं। When the solvent particle moves from lower concentration to higher concentration, मतलब from solution side to pure solvent side, this phenomena is known as reverse osmosis. Hope की osmosis, osmotic pressure, osmotic pressure से ज्यादा प्रेशर जब आप देंगे तो आरओ के टाइम पे ये जो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है वो सॉल्वेंट को सॉल्यूशन साइड से प्योर सॉल्वेंट साइड पर भेजेगा, जिसके कारण आपको प्योर सॉल्वेंट that is पानी आपको मिल जाएगा। water purification का पूरा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया, डन। इसके बाद चूंकि Osmotic pressure भी क्या है, एक तरह का colligative properties है, तो इसका डिटर्मिनेशन ऑफ मॉलिक्यूलर मास भी वापस से हमको करना पड़ेगा, तो वो भी हम लोग कर लेते हैं। तो ये जो बाहर साइड साइड में मैंने लिखा है इसको मिटा के मैं इसी जगह पर ये कर लेता हूं। होप कि ये जो मैंने लिखा है ये सारा कुछ आप लोग लिख चुके हैं, इसी के नीचे ही मैं वो छोटा सा डेरिवेशन है करा देता हूं। एक्सपेरिमेंटली लिखें, determination of molar mass of solute. Experimentally it is found that osmotic pressure is directly proportional to molarity. Osmotic pressure is directly proportional to molarity, यानी pi is directly proportional to molarity है। अगर pi directly proportional to molarity है, मतलब pi is equal to, आप यहां पे CRT लिख सकते हैं। अब आप कहेंगे सर ये CRT कहां से आया? CRT वहां से आया, PV is equal to nRT का जो फॉर्मूला होता है उसके अंदर P is what? P is pi, pressure। इसके केस में बात करें तो क्या है, प्रेशर है, ठीक है। ये सारे गैसियस मॉलिक्यूल के ऊपर ही लागू होते हैं, पर देखा जाए तो moles per unit volume into RT, तो ये moles per volume can be written as molality, sorry molarity, तो इसे मैं CRT लिख सकता हूं। तो ये पाई को हमने क्या लिख दिया, CRT लिख दिया, तो pi can be written as CRT। अब एक बार हमने पाई को CRT लिखा है तो C is what, moles per unit volume, और मोल को क्या लिख सकते हैं, तो आप देखिए pi is equal to CRT को लिखेंगे moles, moles of what, moles of solute, moles of solute that is 1 और 2 जो भी यूज कर रहे हैं कर लीजिएगा। मुझे ये मोल्स ऑफ सोल्यूट लिखना है, moles of solute by molecular mass of solute into 1 upon volume into RT। अब ये मॉलिक्यूलर मास ही जो है ना वो सोल्यूट का हमें पता करना है। मैं 2 1 का लफड़ा छोड़ता हूं, यहाँ पे मैं सोल्यूट ही लिख देता हूं। तो ये आपको मॉलिक्यूलर मास ऑफ सोल्यूट निकालना है। आप यहां लिखोगे molecular mass of solute is equal to, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, moles of solute into RT whole divided by pi V, ये आपका फॉर्मूला बन के आ गया। Moles of molecular mass of solute is equal to moles of solute into RT by volume into that is pi यानी Osmotic pressure. Done. ये छोटा सा डेरिवेशन काफी छोटा सा है, इसको यहां पर लिख लीजिएगा और डब्बे में बंद कर लीजिएगा। इसके नीचे अब कुछ डे टू डे लाइफ के एग्जांपल, ये तो आपको आरओ का एग्जांपल दिया, osmosis का कोई भी एग्जांपल नहीं दिया। osmosis कहां कहां होता है? osmosis होने का मतलब था, देखिए osmosis होने का मतलब है the solvent is moving from higher concentration to lower concentration. अब देखिए आपने ये सुना होगा रूट्स वगैरह नाइट्रोजन को क्या करते हैं, जमीन के ल्यूगिन क्या वो पल्सेस को क्या बोलते हैं, ल्यूमिनस प्लांट। वो ल्यूमिनस प्लांट्स जो होते हैं वो नाइट्रोजन को क्या करते हैं, होल्ड करने की कैपेसिटी रखते हैं, जो कि सॉइल नाइट्रोजन को बढ़ाता है। और वो सॉइल नाइट्रोजन जब बढ़ेगा तो पेड़ पौधा को रेस्पिरेशन में या शायद खाना बनाने के लिए वो नाइट्रोजन एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है। तो nitrogen is present in soil, और रूट्स जो है वो सॉइल के नाइट्रोजन को खींचकर रूट्स के होल्स के मदद से वो क्या करता है, वो जाइलम और फ्लोएम, वो पढ़ा होगा आपने बायो में, ट्रांसपिरेशन, वो transportation of food and water, वो कॉन्सेप्ट क्लास 10th में जब हम लोग थे तो पढ़े थे। तो वहां पे क्या होता है कि वो जो नाइट्रोजन है वो बाहर क्या है, हायर कंसंट्रेशन में है, और अंदर क्या है, अंदर जो जाइलम या फ्लोएम जो लेकर जाएगा सामान को पेड़ तक, माने पेड़ के पत्तियों तक, वो जो रास्ता है वो लोअर कंसंट्रेशन पे है। नाइट्रोजन बाहर अधिक है, अंदर कम है, तो nitrogen from solvent is moved from higher concentration to lower concentration side with through root hair. पढ़े होंगे रूट में छोटे छोटे जो हेयर्स रहते हैं, तो वहां पर जो रूट हेयर है उसमें भी क्या होता है, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है जो नाइट्रोजन को from higher concentration to lower concentration लेकर जा रहा है, जिससे कि पेड़ पौधों की जो नाइट्रोजन की जो आवश्यकता है वो पूरी हो जा रही है। तो ये वन ऑफ the application है। ऐसे दो तीन एप्लीकेशन लिख लीजिए। पहला लिखिए वो यही वाला जो मैंने अभी आपको लिखवाया है कि किस प्रकार से रूट्स जो हैं वो ये काम करते हैं, राइट। वाटर मूवमेंट फ्रॉम, अच्छा इवन पानी, पानी ऑल्सो, बाहर पानी ज्यादा है अंदर पानी कम है, तो पानी भी from higher concentration to lower concentration आएगा। तो ये जो फ्रॉम वाटर का मूवमेंट है, क्योंकि बिना पानी के तो खाना बनना नहीं है, हम लोग का भी नहीं बनता तो पेड़ पौधों का कहां से बनेगा। तो पानी भी हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन के through that same semi permeable membrane से क्रॉस करता है। तो आप दो एग्जांपल तो ये हो गए, एक तो वो पानी वाला और एक ये वाला। एक और लिखिए, पहले इसको लिख लीजिए, water movement From soil into plant root, water या nitrogen movement from soil into plant root and subsequently into upper portion of the plant is partly due to osmosis. Partly word इसलिए यूज कर दिया क्योंकि सिर्फ osmosis ही एक कारण नहीं है, और भी बहुत सारे कारण हैं। वो पढ़ा होगा ना कि ट्रांसपिरेशन होता है तो पानी, सूर्य की किरणें जब पत्तों पर पड़ती है तो वो पानी को इवेपोरेट कराता है, तो उसको जब पानी लीफ से इवेपोरेट करता है तो उसे ट्रांसपिरेशन कहते हैं। तो वो ट्रांसपिरेशन की वजह से पानी की कमी होती है तो ऑब्वियसली नीचे वाला पानी खींच कर ले जाता है, तो ये भी एक रीजन है, osmosis भी एक रीजन है। ये दो एग्जांपल तो आपको समझ में आ ही गया होगा। एक और लिखिए, raw mango placed in concentrated salt solution loses water by osmosis and shrivel into pickle. कह रहा रॉ मैंगो, कच्चा जो आम होता है वो भी कंसंट्रेटेड सॉल्ट सॉल्यूशन में डाल दिया जाए। कंसंट्रेटेड सॉल्ट सॉल्यूशन मतलब बाहर सॉल्यूशन की मात्रा, सॉल्ट की मात्रा ज्यादा है और अंदर सॉल्ट की मात्रा कम है। अंदर अगर सॉल्ट की पानी की मात्रा कम है और बाहर पानी की मात्रा ज्यादा है तो जो osmosis प्रोसेस है वो अंदर से बाहर होता है या बाहर से अंदर? ऑब्वियसली जहां पे कंसंट्रेशन कम होगा वहां से दूसरी ओर। तो कंसंट्रेटेड सॉल्ट सॉल्यूशन अगर हम लेंगे तो कंसंट्रेटेड सॉल्ट सॉल्यूशन में सॉल्ट की मात्रा ज्यादा होगी और पानी की मात्रा कम होगी। कच्चे आम में पानी की मात्रा ज्यादा होगी तो क्या होगा, the water from raw mango will move from the aam to the outside जो सॉल्ट रखा हुआ है, और धीरे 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 वो आम क्या हो जाएगा, श्रिंक कर जाएगा। श्रिंक करने का जो कारण होता है वो भी क्या होता है, osmosis होता है। कच्चे आम के श्रिंक करने का कारण भी क्या होता है, osmosis होता है। इस प्रकार से कई सारे एग्जाम्पल दिए गए हैं। और मैं जो स्टार्टिंग ऑफ the class में वो कह रहा था ना कि हाथ का वो चपकना, वो श्रिंक कर जाना, जो हम लोग पानी वगैरह में बहुत ज्यादा देर तक हाथ रख देते, उसका भी कहीं ना कहीं कारण osmosis है। तो Osmotic pressure के अंदर ही हम लोग उसको पढ़ेंगे। There are three types of osmotic solution जो मैंने बोर्ड पर लिखा भी था, जो आज की क्लास का लास्ट टॉपिक भी होने वाला है। उसके अंदर जो पहला था वो शायद isotonic solution, दूसरा हाइपरसोनिक एंड तीसरा हाइपोसोनिक। तो वो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, that is right types of solution on the basis of osmotic. तो जो हम अब नेक्स्ट पढ़ने वाले हैं वो है types of solution on the basis of osmotic pressure. इसके अंदर तीन प्रकार के सॉल्यूशन आपको पढ़ने हैं। पहला है isotonic solution, दूसरा है Hypertonic Tonic solution और तीसरा है Hypotonic solution. देखिए तीनों जो टाइप ऑफ सॉल्यूशन है उसके अंदर दो सॉल्यूशन को हम कंपेयर करते हैं। एक सॉल्यूशन का Osmotic pressure जब दूसरे सॉल्यूशन के Osmotic pressure के बराबर हो जाए, यानी पहला सॉल्यूशन, सपोज करिए मैं दो सॉल्यूशन ले रहा हूं, एक को ए मान रहा हूं और दूसरे को बी मान रहा हूं, तो पहला सॉल्यूशन और दूसरा solution pi of A when becomes equal to the pi of B, ये बिकम्स इक्वल नहीं होगा, ये ढूंढने पर पता चलता है कि कौन से दो ऐसे सॉल्यूशन है जिसका Osmotic pressure सेम होता है। That depends upon many factors, concentration, term, solute के कितने पार्टिकल्स थे, कितना प्रेशर लगाया, बहुत सारी चीजों के ऊपर डिपेंड करता है। पर दो सॉल्यूशन जिसके Osmotic pressure सेम हो जाएंगे उनको हम क्या बोलेंगे? आइसोटोनिक। आइसो वर्ड लगा है मतलब कुछ ना कुछ तो सेम होने ही वाला है। सेम Osmotic pressure वाले जो दो सॉल्यूशन होंगे उसको हम आइसोटोनिक सॉल्यूशन बोलते हैं या isotonic solution on the basis of osmotic pressure. ये टाइप ऑफ सॉल्यूशन है। इसके अंदर एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये जो आइसोटोनिक हम लोग सॉल्यूशन की बात कर रहे हैं, इस पर जो टेम्परेचर है ये भी क्या रहने वाला है? कांस्टेंट रहने वाला है। और जो हम प्रेशर की बात कर रहे हैं ये भी क्या रहने वाला है? कांस्टेंट रहने वाला है। अगर आप इन दोनों को चेंज करते हो तो जो Osmotic pressure है वो भी क्या कर जाएगा? चेंज कर जाएगा। Obviously because pi was directly proportional to CRT, आपने देखा हुआ है भाई pi is equal to CRT है। अगर pi is equal to CRT है तो R is gas constant, T is temperature, pi तो खुद ही प्रेशर है, तो प्रेशर जो है वो टेम्परेचर का टर्म होता है। तो अगर आप टेम्परेचर चेंज करोगे या फिर PATM यानी एटमॉस्फेरिक प्रेशर चेंज हो जाएगा तो पाई की वैल्यू भी चेंज हो जाएगी। तो अगर आप टेम्परेचर और प्रेशर को कांस्टेंट रखते हैं तब दो सॉल्यूशन जिसके Osmotic pressure कांस्टेंट होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? आइसोटोनिक सॉल्यूशन बोलते हैं। अगर किसी भी दो सॉल्यूशन का Osmotic pressure कांस्टेंट हो जाए उसका क्या मतलब है? उसका मतलब है ना चीजें फ्रॉम दोनों ही सॉल्यूशन में things will not pass from this side to this side, यानी दोनों सॉल्यूशन को अगर आप एक दूसरे से वो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से जोड़ दोगे तो ना कोई सामान इस तरफ से उस तरफ जाएगा, ना कोई सामान उस तरफ से इस तरफ आएगा। तो Osmotic pressure का एक और मतलब है, यानी आइसोटोनिक सॉल्यूशन का एक और इन्फ्रेंस है कि अगर दोनों isotonic solution यानी जो हमने दो कंटेनर बनाया था इस दोनों में अगर सेम तरह का यानी सेम टाइप का लिक्विड डाल दिया जो कि आइसोटोनिक नेचर के हैं, तो solvent will not pass from A to B और solvent from B to E, माने B to A भी नहीं आएगा और A to B भी नहीं आएगा। तो ये दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको स्टेटमेंट में लिख लीजिएगा। Two solution having same osmotic pressure at given temperature and pressure are called as isotonic solution. Two solution having same osmotic pressure at a given temperature and pressure are called as isotonic solution.
Second point, there is no osmosis between these two solutions as they have same molar concentration. आप कहेंगे सर सेम मोलर कंसंट्रेशन कैसे हुआ? अब इसको आप क्या लिखोगे, Ca into RT, इसको क्या लिखोगे, Cb into RT, RT RT cancel, तो आप लिखोगे ना Ca is equal to Cb, यानी दोनों का जो मोलर कंसंट्रेशन यानी मोलारिटी जो है वो क्या रहने वाला है, सेम रहने वाला है। और चूंकि दोनों का मोलारिटी सेम है इसका मतलब कंसंट्रेशन सेम है, और कंसंट्रेशन अगर सेम हुआ तो osmosis में क्या होता था, from higher to lower, reverse osmosis क्या होता था, from lower to higher. If both the concentration are same, nothing will go from A side to B side और nothing will come from B side to A side. ऐसा solution जिसमें ये सारी चीजें हो रही हो उसी को हम क्या बोलते हैं, isotonic solution बोलते हैं। डन। सेकेंड, Hypertonic solution लिखिए, a solution having more osmotic pressure than the other solution is called as hypertonic solution. दो solution है, एक का osmotic pressure बड़ा है दूसरे के osmotic pressure से, तो इस तरह के solution को हम क्या बोलेंगे, Hypertonic solution. ऑब्वियसली जरूरी नहीं कि ए ही बड़ा हो बी से, बी भी बड़ा हो सकता है ए से, ठीक है। पर अगर अभी वाले केस में मैं ए बोल रहा हूं तो हो सकता है अगले वाले केस में बी बोल दूंगा, क्योंकि भाई एक बार अगर ए बड़ा है तो एक बार ए छोटा भी होना चाहिए। तो ए अगर अभी बड़ा है तो ए और बी इस तरह के कंडीशन में जब रहते हैं जहां पर एक का प्रेशर क्या है, ज्यादा है और दूसरे का प्रेशर कम है, तो उस तरह का जो सॉल्यूशन होता है उसको हम क्या बोलते हैं, Hypertonic solution बोलते हैं। उसके नीचे एक और बहुत महत्वपूर्ण बात, अब किधर से किधर मूवमेंट होगा भाई, इसका अगर जो Osmotic pressure ज्यादा है तो इसी तरीके से क्या मैं ये लिख सकता हूं कि concentration at A side will be greater than concentration of B side. और हम बात कर रहे हैं osmosis की, तो osmosis में सामान कहां से कहां मूव करता है, from higher concentration to lower concentration. तो इस केस में the movement will be from A to B. Obviously A से B ही मूव करेगा, because जिधर का कंसंट्रेशन ज्यादा होता है उधर से B की ओर मूव करता है। और यही Hypertonic solution का नेचर है कि जिधर ज्यादा कंसंट्रेशन होगा या जिधर Osmotic pressure ज्यादा होगा उसी तरफ। ऑब्वियसली वो वाला अगर डायग्राम भी आपको थोड़ा सा ध्यान हो तो उस डायग्राम में भी अगर इस तरह का वही कॉन्सेप्ट को अगर लगाया जाए तो देखिए क्या है, यहां पर ये वो लगा हुआ वाल्व लगा हुआ है, यानी वाल्व माने सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन लगा है, और इस सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन को इस तरफ और इस तरफ, यहां पे सपोज ए प्रेजेंट है, यहां पे बी प्रेजेंट है, यहां पे PATM तो लग ही रहा था, इधर भी PATM लग रहा था, इस तरफ एक एक्स्ट्रा पाई ए लगा है और इस तरफ पाई बी लगा हुआ है। अगर मैं बोल रहा हूं कि पाई ए बड़ा है पाई बी से, तो बट ऑब्वियस है इधर का प्रेशर क्या होगा, ज्यादा होगा, और अगर इधर का प्रेशर ज्यादा है तो मूवमेंट इस साइड से उस साइड होगी, तो ए से बी मूव करेगा, ऑब्वियस है, ये डायग्राम से भी आप समझ सकते हैं। अब लास्ट पार्ट है that is hypertonic solution. लिख लें, a solution having less Osmotic pressure than the other solution is known as hypertonic solution. Same, अब इस टाइम चूंकि हमने हाइपरटोनिक में हाइपोटोनिक वर्ड हाइपो है, याद रखिएगा, अगर गलती से मैंने हाइपर बोल दिया तो प्लीज उसको करेक्ट कर लीजिएगा, हाइपो है। हाइपरटोनिक में अगर इस साइड का प्रेशर ज्यादा था तो हाइपोटोनिक में मैं इस साइड का प्रेशर क्या कर देता हूं, कम कर देता हूं। ऐसा कोई सॉल्यूशन जिसमें उस एक साइड का कंसंट्रेशन कम और एक साइड का कंसंट्रेशन ज्यादा हो, उसको हम क्या बोलते हैं, हाइपोटोनिक। तो कोई ऐसा भी आर्ग्यूमेंट कर सकता है, सर अगर बी के रेफरेंस में देखा जाए तो ये भी हाइपोटोनिक है। हाँ, बी के तरफ से देखिएगा तो ये हाइपोटोनिक होगा, ए के तरफ से देखिएगा तो हाइपरटोनिक होगा। ऑब्वियस है, अगर एक कम है तो दूसरा ज्यादा है, दूसरा ज्यादा है तो एक कम है, ऑब्वियस है। तो रेफरेंस अलग अलग है। अब नाम अगर मैं ए बी मान रहा हूं, अगर यहाँ सी डी माना होता या ई एफ माना होता तो शायद इस तरह का डाउट आपको नहीं आता कि भाई यहां अगर मैं बोल दूं नहीं यहां पर ए बी बराबर था, यहाँ पे मैंने दो अलग अलग सॉल्यूशन लिया, इसको सी मान लिया, इसको डी मान लिया, तो आप कहेंगे नहीं सर सी का ज्यादा है तो सी साइड से बी साइड जा रहा है। और अगर इसके बाद मैं यहाँ लिख लेता ई और एफ, यहाँ लिख लेता ई और एफ, तब आप बोलते हैं हाँ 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 सर ये तो सब अलग अलग सॉल्यूशन है, अलग अलग है तो ठीक है। ए बी ए बी लिख रहे थे तो थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है, ठीक है, आपका मन, आप उसको चेंज कर लीजिए। इधर भी चेंज कर देता हूं, सी से मूवमेंट कहां होगा, डी को होगा, और इस कंटेनर को भी चेंज कर देता हूं, सी से मूवमेंट कहां होगा, डी को होगा, और ये क्या है, सेमी परमेएबल मेम्ब्रेन। इसको भी चेक कर लेते हैं, सेम डायग्राम से इसको भी चेक कर लेते। अब ये इस तरह का दो कंटेनर था, दोनों आपस में किस तरह जुड़े हुए हैं, सेमी परमेएबल मेम्ब्रेन से जुड़े हुए हैं। इसको ई मान लिया, इसको एफ मान लिया। एफ का Osmotic pressure ज्यादा है तो इधर PATM तो लग ही रहा था, इधर भी क्या लग रहा था, PATM लग रहा था, दोनों में PATM तो पहले से लग रहा है, पर उधर का प्रेशर ज्यादा है, यानी इसका पाई एफ ज्यादा है और इसका पाई ई कम है। अगर इधर का प्रेशर ज्यादा होगा तो इधर से मूवमेंट किस तरफ होगा, यानी things will flow from F to E. Obviously जब हायर कंसंट्रेशन से सामान कहां मूव करता है, लोअर कंसंट्रेशन को, क्योंकि ये क्या हो रहा है, osmosis हो रहा है। और कंसंट्रेशन जैसे हमने इसको निकाला उसी प्रकार से आप इसको भी लिख सकते हैं कि concentration of E will be less than the concentration of F, और जिस तरफ कंसंट्रेशन ज्यादा होता है वहां से ही दूसरी ओर मूवमेंट होती है। तो इस प्रकार से Osmotic pressure के तीन part, isotonic solution, hypertonic solution and hypotonic solution, तीनों को प्रेशर के टर्म्स में हमने डिफाइन किया। डायग्रामेटिकली भी मैंने समझाया ताकि मूवमेंट क्या हो। ए बी जो हम लोग यूज कर रहे थे उसको आगे चल के मैंने चेंज कर दिया। उसका रीजन ये था कि कुछ लोग कंफ्यूज हो जाएंगे कि हाँ यार सर ए और बी बोल रहे हैं तो फिर उधर ही तो हाइपर भी हो गया, हाइपो भी हो गया, तो सॉल्यूशन ही चेंज कर दिया ताकि हेडेक ही खत्म हो जाए। ठीक है, अब इतना कुछ समझ जाने के बाद एक छोटा सा कॉन्सेप्ट जो कि एबनॉर्मल मॉलिक्यूलर मास का है। हुआ क्या, ये सारा कुछ जो अभी तक हम लोग पढ़ रहे थे, यहां पे एक छोटी सी गड़बड़ी हो गई। गड़बड़ी क्या हुई ये जानने के लिए अगले वीडियो में मिलते हैं, जहां पे मैं इसके बाद वाले गड़बड़ी को आपको पढ़ाऊंगा। होप कि मेरे लेक्चर्स आपको समझ में आ रहे हैं। अगर मेरे लेक्चर समझ में आ रहे हैं और मेरे से पढ़ने में आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज सेशन को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मेरे चैनल को नए हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करिए सो that कि कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूं तो वो आप तक डायरेक्टली पहुंच पाए through notification. Thank you very much.